हिमाचल चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद से राज्य की सियासत में हलचल तेज हो गई है और सत्ताधारी BJP मिशन रिपीट में जुटी हुई है, जिसके तहत पार्टी ने काफी सोच समझकर टिकट भी बांटे, लेकिन BJP का टिकट बंटवारा ही अब उसके मिशन रिपीट के रास्ते की बाधा बन रहा है। तो आखिर क्या है इसकी वजह? क्यों चुनाव प्रचार पर फोकस नहीं कर पा रही BJP? हिमाचल में मची भगदड़ बनेगी BJP के लिए खतरा? क्या हिमाचल में मिशन रिपीट होगा फेल? क्या हिमाचल का सियासी रिवाज तोड़ने में कामयाब हो पाएगी BJP? इन सवालों ने इस वक्त हिमाचल की सियासत को गर्मा दिया है। तो आज की स्पेशल रिपोर्ट में हम इन्हीं सवालों पर करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव। आइए जानते हैं हिमाचल में कैसे फंसी हुई है BJP. 12 नवंबर को अड़सठ विधानसभा सीटों वाले छोटे से राज्य हिमाचल में मतदान होना है, जिसके बाद 8 दिसंबर को यह साफ होगा कि कौन सा दल जनता को लुभाने में कामयाब रहा और कौन जनता को रास नहीं आया। अब जैसे ही चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान किया, सभी दलों ने अपने प्रचार को रफ्तार दे दी और जनता को लुभाने के लिए सभी दलों की तरफ से जोर आजमाइश की जा रही है, जिसके लिए जोर शोर से प्रचार प्रसार किया जा रहा है। लेकिन जैसे ही पार्टियों ने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया, वैसे ही पार्टियों में बगावत शुरू हो गई। BJP पांच साल से सत्ता में है, इसलिए बगावत का सबसे ज्यादा असर भी इसी पार्टी में दिख रहा है। हिमाचल का एक भी जिला ऐसा नहीं है जहां BJP का कोई बड़ा नेता बगावत कर चुनाव ना लड़ रहा हो, जिस कारण से पार्टी का ध्यान इस समय चुनाव प्रचार की जगह बागियों को मनाने में लग गया है। इस बगावत का एहसास BJP को पहले से ही था, क्योंकि पार्टी पहले ही एक दर्जन के करीब विधायकों के टिकट काटने का मन बना चुकी थी। टिकट कटने के बाद विधायक बगावत कर दूसरे दल में ना चले जाएं, इसलिए देर से टिकट घोषित करने की रणनीति बनाई गई। पहले Congress की लिस्ट का इंतजार किया गया, उसके बाद BJP ने अपने उम्मीदवार घोषित किए, लेकिन पार्टी की ये रणनीति भी कामयाब होती नहीं दिख रही है। बागी नेता दूसरे दल से टिकट भले ही ना ले पाए हों, लेकिन अब वो निर्दलीय चुनाव मैदान में कूद पड़े हैं। हालांकि BJP ने काफी सोच विचार के बाद ही टिकटों का बंटवारा किया था। इतना ही नहीं, टिकट बंटवारे से पहले पार्टी ने गुप्त मतदान भी कराया था, लेकिन यही टिकट बंटवारा अब BJP के गले की फांस बन गया है। इतना ही नहीं, दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि पार्टी में छिड़ी बगावत के चलते BJP को कई सीटों पर बड़ा नुकसान भी हो सकता है। ऐसे में BJP परेशान है कि पार्टी में छिड़ी बगावत रोके या फिर चुनाव प्रचार पर फोकस करे। हिमाचल चुनाव के लिए तारीख के ऐलान के बाद से सभी की नजर टिकट बंटवारे पर थी, जिसमें BJP ने काफी समय भी लिया, लेकिन BJP को फिर भी कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि पार्टी ने जैसे ही अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया, तभी से पार्टी में भगदड़ मच गई और अब BJP इस भगदड़ को शांत करने में लगी हुई है, जिसके लिए BJP के पास अब ज्यादा समय नहीं रह गया है, क्योंकि अगर BJP टिकट बंटवारे से नाराज बागियों को मनाने में कामयाब नहीं हुई तो हिमाचल का सियासी रिवाज तोड़ने का उसका सपना सपना ही रह जाएगा। और यही वजह है कि इस समय BJP का पूरा फोकस सिर्फ बागियों पर है। इस बात का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा पिछले तीन दिन से हिमाचल में डेरा डाले हुए हैं और तो और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर भी हिमाचल में ही मौजूद हैं। बागी उम्मीदवारों के घर जा रहे हैं, उन्हें मनाया जा रहा है। ऐसे में सवाल ये ही है कि क्या BJP बागियों को मनाने में कामयाब हो पाएगी? BJP ने जैसे ही उम्मीदवारों के नाम की पहली सूची साझा की थी, उसके बाद ही पार्टी में नाराजगी खुलकर सामने आ गई थी और ये अटकलें लगने लगी थी कि कई नेता निर्दलीय चुनाव मैदान में उतर सकते हैं। और 25 अक्टूबर को नामांकन के आखिरी दिन समाप्त होने से पहले बागियों ने नामांकन भरकर इन अटकलों पर मोहर लगा दी और BJP की मुश्किलें बढ़ा दी। ऐसे में अब BJP के पास केवल 29 नवंबर तक का ही समय है, क्योंकि उस दिन नामांकन वापसी का आखिरी दिन है, जिससे पहले BJP बागियों को मनाने की कवायद में लगी हुई है। हालाँकि BJP की इस कोशिश में कामयाब होने की उम्मीद बेहद कम है, लेकिन फिर भी BJP अपना पूरा ध्यान इस समय बागियों पर ही लगाए हुए है। भारतीय जनता पार्टी जहां हिमाचल में मिशन रिपीट पर फोकस कर रही थी, उसी राज्य में बागियों ने निर्दलीय पर्चा भरकर BJP की चिंता बढ़ा दी है, जिन्हें मनाने में BJP जुट गई है और उम्मीदवारी वापस लेने के लिए दबाव बना रही है। बता दें कि BJP के प्रमुख बागियों में पूर्व सांसद महेश्वर सिंह जो कुल्लू से, उनके बेटे हितेश्वर सिंह बंजर, पूर्व राज्यसभा सांसद कृपाल परमार फतेहपुर से, पूर्व विधायक तेजवंत नेगी किन्नौर से, केएल ठाकुर नालागढ़ से, अभिषेक ठाकुर सुंदरनगर से शामिल हैं। प्रवीण शर्मा मंडी सदर से, सुभाष शर्मा बिलासपुर सदर से, विपिन नेहरिया धर्मशाला से, मनोहर धीमान इंदौरा से, इंद्र कपूर चंबा से, संजीव शर्मा बत्सर से, राजेंद्र धीरता रोहड़ू और राजकुमार कोंडल झंडुता से हैं। ऐसे में BJP के सामने बागियों को मनाना बड़ी चुनौती बन गया है, क्योंकि अगर BJP ऐसा करने में फेल हुई तो हिमाचल का सियासी रिवाज तोड़ना भी उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। लेकिन सिर्फ बागियों को मनाने से BJP की मुश्किलें खत्म नहीं हो रही हैं, क्योंकि कई नेता ऐसे भी हैं जिन्होंने BJP से नाराज होकर दूसरे दलों और खासकर राज्य की मुख्य विपक्षी पार्टी Congress का दामन थाम लिया है। ऐसे में कभी BJP के अपने रहे ही आज उसके खिलाफ हो गए हैं। यही वजह है कि BJP हिमाचल में हर तरह से घिर गई है और अब इस विधानसभा चुनाव में BJP की नैया पार होगी, इस पर सवाल खड़े हो गए हैं, क्योंकि हिमाचल चुनाव में करीब 18 सीटों पर BJP को अपने ही नेताओं की बगावत झेलनी पड़ रही है। और सबसे खास बात यह है कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के गृह जनपद मंडी और कांगड़ा जिले में BJP को सबसे ज्यादा बगावत का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल कांगड़ा की 10 विधानसभा सीटों में से 5 और मंडी की 10 सीटों में से 5 और 6 सीटों पर BJP को अपने ही नेताओं की बगावत झेलनी पड़ी है। नूरपुर से कैबिनेट मंत्री राकेश पठानिया को फतेहपुर सीट भेजा है, लेकिन यहां से पूर्व प्रत्याशी कृपाल परमार बागी हो गए हैं और निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। इंदौरा से विधायक रीता धीमान को फिर से टिकट मिला है, लेकिन यहां से पूर्व विधायक मनोहर धीमान निर्दलीय किस्मत आजमा रहे हैं।
जवाली सीट पर अर्जुन सिंह का टिकट काटा है और संजय गुलेरिया को प्रत्याशी बनाया है, लेकिन अब समर्थकों के दबाव में अर्जुन सिंह भी चुनाव मैदान में उतर गए हैं। धर्मशाला में विशाल नेहरिया की जगह राकेश चौधरी को दिया गया है, जिसके बाद वो बागी हो गए हैं। निर्दलीय उम्मीदवारों के रूप में नामांकन दाखिल करने वाले असंतुष्ट बागियों में मंडी सदर के भाजपा नेता प्रवीण शर्मा, जो पार्टी के मीडिया प्रभारी थे, ऐसे ही नालागढ़ के विधायक के एल ठाकुर और हमीरपुर जिला परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष नरेश दारजी शामिल हैं। के एल ठाकुर की जगह BJP ने कांग्रेस के बागी एल एस राणा को नालागढ़ से टिकट दिया है। इस बगावत के बीच सबसे ज्यादा गौर करने वाली बात यह भी है कि BJP की हिमाचल में बढ़ती नाराजगी का एक प्रमुख कारण हाल ही में कांग्रेस को छोड़कर पार्टी में शामिल हुए नेता को टिकट देना भी है। यानी टिकट कटने से ज्यादा नाराजगी बाहरी व्यक्ति को टिकट देने की है। ऐसे में BJP के नेता निर्दलीय चुनावी मैदान में कूद पड़े हैं, जिसके चलते पार्टी के लिए चिंता बढ़ गई है। अब जब पार्टी अंदरूनी कलह से ही नहीं निपट पाएगी तो दूसरी तरफ ध्यान कैसे दे पाएगी। यही वजह है कि हिमाचल में BJP फंस गई है, क्योंकि हिमाचल का राजनीतिक इतिहास पहले ही BJP के लिए चुनौती बना हुआ है। ऐसे में अब BJP के अपने ही उसके लिए चुनौती बन गए हैं, जो आगामी चुनाव को देखते हुए BJP के लिए खतरा बन गया है, क्योंकि राज्य के राजनीतिक इतिहास के मुताबिक यहाँ की सत्ता में पिछले 30 साल से हर 5 साल में सत्ता पलटने का रिवाज रहा है। लेकिन BJP को यूपी और उत्तराखंड के नतीजे देखकर हिमाचल में भी कमल खिलने की उम्मीद नजर आ रही थी, लेकिन टिकट बंटवारे ने BJP का खेल बिगाड़ दिया है और अब BJP का मिशन रिपीट खतरे में है। तो आज की स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।